yogi adityanath ने निभाया राजधर्म, आंखों में नमी के बाद भी मीटिंग करते रहे CM yogi adityanath. कोरोना वायरस के संक्रमण के चलते पिता के निधन की सूचना पाकर भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कोर टीम के साथ बैठक करते रहे। एक योगी के तप की परीक्षा लेने आई अनहोनी सोमवार को यहां कालिदास मार्ग से विरक्ति और प्रेम के गूढ़ अर्थ को समझकर लौटी होगी। क्या ये कल्पना करना आसान होगा कि कोई मुख्यमंत्री सिर्फ इसलिए अपने पिता के निधन पर उनके अंतिम दर्शनों को नहीं जाता है क्योंकि उसके पैरों में राजधर्म की बेड़ियां हैं। भगवा वस्त्र निजी रिश्तों से विरक्ति का आत्मबल देते हैं, लेकिन बतौर बालक वो इतना बड़ा दिल दिखाते हैं कि 23 करोड़ प्रदेशवासियों को कुछ घंटों के लिए भी कोरोना की आपदा में छोड़कर नहीं जाते। कोरोना काल में सोमवार की सुबह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के लिए शोक संदेश लेकर आई। पिता के खराब स्वास्थ्य से तो वो पहले से वाकिफ थे, लेकिन वो कोरोना महामारी के खिलाफ चल रहे संघर्ष का लगातार नेतृत्व कर रहे योगी पिता का हालचाल लेने तक नहीं जा सके। सोमवार सुबह भी उन्होंने हर दिन की तरह सुबह 10:30 बजे बैठक के लिए अधिकारियों को आवास पर बुला रखा था, जिन्हें संक्रमण की रोकथाम और लॉकडाउन की व्यवस्थाओं का जिम्मा सौंपा है। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक बैठक के दौरान मुख्यमंत्री के सहयोगी बल्लू राय आए और उन्होंने एक पर्ची थमा दी। लंबे समय से बीमार चल रहे उनके 90 वर्षीय पिता anand singh bisht का नई दिल्ली स्थित एम्स में निधन हो गया। मास्क भला भाव भी कहां तक छिपाता। उन्होंने फोन मिलाकर 1 मिनट किसी से बात की। नम आंखें और योगी की कुछ पल की खामोशी ने सभी को संदेश दे दिया कि उनके पिता नहीं रहे। ये कल्पना भी किसी ने न की होगी। मुख्यमंत्री ने तुरंत खुद को संभाला और अधिकारियों से कोरोना संक्रमण के केस, जिलावार हाल, लॉकडाउन में जनता को मिलने वाली मदद आदि के बारे में प्रतिदिन की तरह सवाल जवाब शुरू कर दिए। जिस अधिकारी से पूछा जा रहा था वो जवाब दे रहा था और बाकी सब अवाक बैठे थे। उनके पिता anand singh bisht की तबीयत अत्यंत गंभीर है। cm yogi adityanath को पिता के निधन की जानकारी मिली तो उस दौरान वो टीम की बैठक ले रहे थे। इस घटना की जानकारी मिलने के बाद सीएम की आंखें कुछ देर के लिए नम हो गई। मुख्यमंत्री अमूमन मीटिंग के दौरान चेहरे पर लगे मास्क को नीचे रखते हैं, लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। इससे चेहरे का भाव भले कुछ देर तक छिप जा रहा था, पर आंखों की उदासी उनकी नमी बता रही थी कि सब कुछ ठीक नहीं। बावजूद इसके राजधर्म का पालन पहली प्राथमिकता पर रखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने समय अनुसार मीटिंग शुरू की। टीम के अधिकारी के साथ मुख्यमंत्री विचार विमर्श और कोरोना को लेकर प्रदेश की हालात पर चर्चा करते और अधिकारियों को निर्देश भी देते रहे। इसी बीच 10:44 के आसपास मीटिंग में उस व्यक्ति का आना हुआ जिसे कम ही किसी मीटिंग में आते देखा गया है। बात मुख्यमंत्री के सबसे करीबी शख्स यानी बल्लू राय की हो रही है। बल्लू के चेहरे पर दुख का भाव साफ झलक रहा था। बल्लू ने एक पर्ची मुख्यमंत्री को दी। इसे पढ़कर मुख्यमंत्री ने किसी से बात कराने का निर्देश बल्लू को दिया।
बल्लू ने फोन लगाया और मुख्यमंत्री बात करने लगे। बात महज 1 मिनट की रही होगी और मुख्यमंत्री ने फोन पर कहा वो मीटिंग के बाद फिर बात करेंगे। बल्लू चले गए। मुख्यमंत्री कुछ सेकंड के लिए शांत हो गए। फिर उन्होंने मीटिंग में अधिकारियों से सवाल जवाब करना शुरू किया। मीटिंग ठीक वैसे ही चलती रही जैसे रोजाना चलती है। इस बीच सबने देखा कि मुख्यमंत्री योगी की आंखें नम हो चुकी हैं। शायद उधर से उन्हें पिता के निधन का समाचार मिला था, लेकिन मुख्यमंत्री होने के नाते उन्होंने प्रदेश की जनता की सेवा सर्वोपरि रखी और कोरोना से लड़ने की रणनीति बनाने की मीटिंग करते रहे। सभी को पता है कि प्रदेश के मुख्यमंत्री होने से पहले वो एक सन्यासी हैं, लेकिन पिता के निधन का समाचार मिलने के बाद भी मुख्यमंत्री की कार्यशैली ठीक वैसे ही चलती रही। एक तरफ जहां आंखों में नमी उनके दुख की सबूत था, तो दूसरी तरफ 23 करोड़ की जनता की चिंता का फर्ज। अपने पिता के निधन के बावजूद उन्होंने राजधर्म को प्राथमिकता दी, उसे निभाया। योगी आदित्यनाथ पहले भी सबसे ऊपर राजधर्म और यूपी की 23 करोड़ जनता का हित सर्वोपरि मानते रहे हैं। पिता की मृत्यु भी उन्हें अपने इस पद से विचलित नहीं कर सकी। ऐसे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को हमारा दिल से सलाम और उनके पिता को दिल से श्रद्धांजलि।